पॉलिटी में हम एक कदम और आगे बढ़ते हैं। संविधान की इस विकास यात्रा में हम आपको राष्ट्रपति के विषय में पढ़ा रहे हैं। हमने बहुत विस्तार से आपको इसके बारे में समझाया। उम्मीद करते हैं इन लेक्चर्स को सुनने के बाद आपका विजन इस लेवल पर डेवलप हो गया होगा कि आप अब एक मैच्योर अप्रोच रखेंगे एग्ज़ाम को अप्रोच करते हुए। किसी भी लेक्चर का पर्पज़ सिर्फ इतना नहीं होना चाहिए कि उसने आपको उस कंटेंट के विषय में कितना समझाया। हर लेक्चर का पर्पज़ ये होना चाहिए कि उसने आपकी एक ओवरऑल पर्सनालिटी को कितना ट्रांसफॉर्म किया। आपने उसके अंदर, उस लेक्चर ने आपके अंदर एक इंक्विजिटिव बेंट ऑफ माइंड कितना क्रिएट किया, आपकी अप्रोच को कितना मैच्योर किया, आपकी उस टॉपिक के वाया ही जो एक अप्रोच डेवलप कर गए हैं, उस डेवलप, उस अप्रोच की हेल्प से आप किस तरह से क्वेश्चंस को पढ़ते हैं, एलिमिनेशन मेथड यूटिलाइज करते हैं और सही ऑप्शंस को डिराइव करने की कला सीखते हैं। एक लेक्चर के बहुत से पर्पसेज होते हैं, इसलिए हमारे लेक्चर कॉम्प्रिहेंसिव होते हैं, बड़े होते हैं, डिटेल्ड होते हैं। एक लेक्चर President का चल रहा है, लेकिन उसी के वाया आप नेशन और पीपल इनका डिफरेंस समझ रहे हैं, पीपल का रिप्रेजेंटेटिव और नेशन का रिप्रेजेंटेटिव का फ़र्क समझ रहे हैं, राज्य के क्या उद्देश्य होते हैं और जनता की क्या आकांक्षाएँ होती हैं, एस्पिरेशंस होती हैं, इसका महत्व समझ रहे हैं। और लेक्चर सिर्फ चल रहा है तो वो President का चल रहा है। बहुत से एस्पेक्ट समझ रहे हैं। कॉन्स्टिट्यूशन की अप्रोच क्या होती है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या एक्सपेक्ट करता है, कॉन्स्टिट्यूशन किस तरह से डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस को, उन इंस्टीट्यूशंस के ऑफिस होल्डर्स को एक पोजीशन प्रोवाइड करता है, उस पोजीशन, पोजीशन से जुड़ी पावर्स की क्या इंपॉर्टेंस होती है, ये सब कुछ आप एक लेक्चर से समझते हैं। एक लेक्चर करने के बाद उसमें गिवन चैप्टर के आगे कई सारे चैप्टर पढ़ने का नज़रिया विकसित होता है। यही तैयारी है। आप कितना खूबसूरती से कोरिलेट कर पाते हैं, यूपीएससी इसी पे खड़ा है। कोरिलेशन का गुण हम अपने हर लेक्चर में आपके भीतर डालना चाहते हैं, विभिन्न अलग-अलग टॉपिक्स के माध्यम से। ओके, उसी के तहत हम राष्ट्रपति के विषय में एक कदम और आगे बढ़ रहे हैं और अब हम, अ, President के ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ऑर्डिनेंस मेकिंग, अध्यादेश जारी करने की शक्तियों के विषय में पढ़ेंगे। देखिए, अध्यादेश को लेकर के बहुत सी कंट्रोवर्सीज कंट्री में रहती हैं। ऐसा लगता है पिछले कुछ समय से कि जो ऑर्डिनेंसेस इशू किए जाते हैं President के द्वारा, वो एक तरह से डेमोक्रेटिक प्रोसेस को बाईपास करने के लिए ये पावर यूज़ की जाती है President के द्वारा।
क्यों ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस को बाईपास करने के लिए यूज़ की जाने वाली पावर लगती है ऑपोजिशन पार्टीज़ को सेंटर में और स्टेट्स में अगर उस पार्टी के विपरीत कोई पार्टी की सरकार है जिस पार्टी की केंद्र में सरकार है, तो उनको ऐसा लगता है कि ये डेमोक्रेसी को बाईपास किया गया, जो नेशन की वॉइस है उसे बाईपास किया गया, लोगों के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं in the form of MPs in the parliament, उनको आपने बाईपास किया है, ऐसा लगता है। जबकि कॉन्स्टिट्यूशन में ही गिवन ये प्रोसेस है और कॉन्स्टिट्यूशन की ही शक्ति का राष्ट्रपति इस्तेमाल भी कर रहे हैं, तो फिर कॉन्स्टिट्यूशन में ये किस उद्देश्य से रखा गया होगा ये समझना अनिवार्य है। किस दिशा में आज इसका इस्तेमाल हो रहा है इसे समझने के लिए इसकी प्रक्रिया को समझना अनिवार्य है, इसलिए हमें ये पढ़ना पड़ता है। कई तरह के ऑर्डिनेंसेस आते हैं, आपको पता होगा 2013 में भी उस समय की जाती हुई कांग्रेस सरकार के द्वारा फूड सिक्योरिटी के रिलेटेड ऑर्डिनेंस आया, बाद में नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट बना। तब भी कांग्रेस पर आरोप था कि आपका इतने समय का कार्यकाल रहा, 2009 से 2014 तक का आपका कार्यकाल था, आपको इतना समय लग गया, इस पर लॉ नहीं ला पाया और अब आपका समय ख़त्म होना आ रहा है, लोगों के वोट बटोरने के लिए आप इस पर ऑर्डिनेंस लेकर के आ रहे हैं। फार्म लॉज के मामले में बात करें, सरकार ऑर्डिनेंस लाई, बाद में उसे लॉज में कन्वर्ट किया। तो इस तरह से ऑर्डिनेंसेज ऑलवेज चर्चा में रहते हैं कि ऑर्डिनेंस के वाया क्यों किया। अगर आपको ये लगता था कि आपकी बात में बड़ी सत्यता है और ये देश ऐसा चाहता है, आप इसे कानून के वाया लेकर के आते, आप इसे लॉ मेकिंग प्रोसेस के थ्रू लेकर के आते, पार्लियामेंट के वाया, ऑर्डिनेंस क्यों, अध्यादेश ही क्यों, इसे समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर है President की आर्टिकल 123 के तहत, और इसी तरह की एक ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर गवर्नर की भी है आर्टिकल 213 के तहत। आज हम President के ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर अच्छे से पढ़ रहे हैं, पढ़ लें, अच्छे से पढ़ लें। गवर्नर के बारे में सिर्फ एक दो पॉइंट इसमें ऐड करूँगा, वो अपने आप ही हो जाएगी। मैंने आपको पहले ही कहा था President अच्छे से पढ़ें, गवर्नर अपने आप हो जाएगा, सिर्फ दो तीन पॉइंट ऐड करेंगे। लेक्चर जादुई ढंग से, चैप्टर जादुई ढंग से खत्म करेंगे करेंगे यूनियन एग्जीक्यूटिव, स्टेट एग्जीक्यूटिव साथ के साथ ही खत्म हो जाएंगे। तो आर्टिकल 123 के तहत ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर आती है President की। इसके बारे में समझें कुछ, ये क्या होती है, कैसे होती है। देखिए, अमूमन ये होता है कि देश में कानून का राज है, तो कानून बनने ज़रूरी हैं। उन्हीं कानून से प्रेरित होकर के, उन्हीं कानून से शक्तियाँ ग्रहण करके, उन्हीं कानून से नियम बना करके डेलीगेटेड लेजिस्लेशन प्रोसेस जिसे हम कहते हैं, उसके माध्यम से फिर सरकार नीतियाँ बना के आप तक लाती है। जो कानून ही नहीं होगा तो नीति बनना मुश्किल हो जाता है। कानून बनाने के लिए हमने एक संस्था बना के रखी है, सुप्रीम लॉ मेकिंग बॉडी है पार्लियामेंट। लेकिन उस पर हमने ये शर्त लगा रखी है कि पार्लियामेंट में दोनों हाउसेज में लॉ पास होने के बाद वो राष्ट्रपति के सिग्नेचर होने चाहिए, उस पर राष्ट्रपति का असेंट मिलना चाहिए उसे, फिर वो कानून बनेगा। आप बिल प्रेजेंट करते हैं, वो लॉ बन के निकलता है, एक्ट बन के निकलता है।
लेकिन हम ये भी जानते हैं कि पार्लियामेंट के सेशंस होते हैं। तीन सेशंस हमने देखे हैं, बजट सेशन होता है, मानसून सेशन होता है और विंटर सेशन होता है। बजट सेशन लगभग सबसे लंबा होता है तीन महीने का, फिर मानसून सेशन दो महीने का, फिर विंटर सेशन एक महीने का। सबसे छोटा सेशन विंटर सेशन होता है। कुल मिला के छः महीने के लिए बैठक होती है। जो पार्लियामेंट के हाउसेज हैं उनके सेशन ऑलमोस्ट सिक्स मंथ्स के होते हैं, बट सिक्स मंथ्स की रिसेस भी होती है बट इन सेशंस के बीच में। तो पार्लियामेंट के जब सेशन चल रहे हैं उस समय में तो आप कानून बना करके उसके तहत नियम बना करके देश में कोई नीति लागू कर देंगे। लेकिन मानिए कि पार्लियामेंट का सेशन ही एक्टिविटी एक्टिविटी में नहीं है, इस समय रिसेस चल रही है, पार्लियामेंट का सेशन नहीं है। ऐसे में देश के सामने एक इमीडिएट नीड आकर के खड़ी हो गई, एक अर्जेंसी है और हमें उसे एड्रेस करना है। तो फिर सरकार क्या करेगी? ऐसे में क्या होना चाहिए? ऐसे में ये होना चाहिए कि फिर पार्लियामेंट के लॉ में जितनी क्षमता है, जितनी शक्ति है, उसी क्षमता और शक्ति से परिपूर्ण कोई और प्रबंध हो, उसे अध्यादेश कहा गया है, उसे ऑर्डिनेंस कहा गया है। फिर आप ऑर्डिनेंस इशू करा करके वो सारा काम कर सकते हैं, सरकार ऐसा कर सकती है। ऑर्डिनेंस इशू करेंगे राष्ट्रपति। राष्ट्रपति नेशन के सिंबल हैं। राष्ट्रपति कंट्री को, स्टेट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं क्योंकि राष्ट्रपति स्टेट के हेड हैं। राष्ट्रपति की जिम्मेदारी पर है वो union, unity, integrity, solidarity, sovereignty, security के सिंबल है। इसलिए सरकार जो है वो अकेले अध्यादेश जारी नहीं कर सकती। गवर्नमेंट स्टेट के हेड जो हैं उसे करेंगे, that is the राष्ट्रपति। लेकिन President की ये कोई डिस्क्रिशनरी पावर नहीं है, इसे समझ लीजिए, इससे गलती ना करिए। ये President की डिस्क्रिशनरी पावर नहीं है, ये President की लेजिस्लेटिव पावर में आती है और लेजिस्लेटिव पावर में ये one of the supreme legislative power है President की, बहुत बड़ी शक्ति है। लेकिन President इस शक्ति को इस्तेमाल करने के लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस से बाउंड है। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जब कहेगी तभी President ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट करेंगे, अध्यादेश जारी करेंगे, और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जब कहेगी तभी President अध्यादेश वापस ले लेंगे, ऑर्डिनेंस को वापस ले लेंगे, उसका रिजम्पशन हो जाएगा। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सलाह से ही President ऑर्डिनेंस इशू करेंगे, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सलाह पर ही President ऑर्डिनेंस को रिजम्पशन कर देंगे। ऐसे में ये एक तरह से President की डिस्क्रिशनरी पावर नहीं है, President की अपने विवेक के अधीन आने वाली शक्ति नहीं है। आई बात समझ? President इसमें अपने विवेक से निर्णय नहीं लेते, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर मंत्री परिषद के कहने पर ही वो कार्य करते हैं। इसलिए फिर केंद्र में पार्लियामेंट में बैठे हुए एमपीज और राज्य सरकारें केंद्र सरकार पे आरोप लगाती हैं जब अध्यादेश आता है, क्योंकि आता वो केंद्र सरकार की इच्छा से है। वो कभी भी आरोप राष्ट्रपति पे नहीं लगाएंगे, आप देख लें, वो केंद्र सरकार पे लगाएंगे। कई बार राष्ट्रपति पे आरोप लगा दिए जाते हैं कि इनको ये ऑर्डिनेंस इशू नहीं करना चाहिए था, ये चाहें तो ये ऑर्डिनेंस इशू नहीं करते।
मैंने यहीं पर आपको बताया कि President काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस से काम करते हैं। अगर अर्जेंसी है यहाँ पर, अगर ऐसा लगता है कि कोई इमरजेंसी है, कोई सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं, तो President को ये शक्तियाँ दी गई हैं, President ऐसा कर सकते हैं। आई बात समझ में? ये बातें क्लियर हुई? अब इसके तहत क्या-क्या लिमिटेशंस हैं, क्या-क्या बंदिशें हैं, President की ये शक्तियों को किन-किन ग्राउंड्स को क्वालिफाई करना है, उन ग्राउंड्स को समझ के ही आपको ये बेहतर वे में समझ आएगा कि ये असल में ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर का खेल क्या है। इसकी पहली लिमिटेशन, पहली लिमिटेशन या पहला बैरियर जो इसे पार करना पड़ता है, पहली क्वालिफिकेशन जो इसे क्रॉस करनी पड़ती है वो ये है कि या तो पार्लियामेंट के दोनों ही हाउस सेशन में ना हो, या फिर कोई एक हाउस सेशन में ना हो, या तो दोनों ही हाउस सेशन में ना हो या फिर एक हाउस सेशन में ना हो, उस परिस्थिति में President ऑर्डिनेंस ला सकते हैं। इसका मतलब ये है कि हमने ये समझा कि दोनों ही हाउस सेशन में नहीं है तो फिर तो लॉ बन ही नहीं सकता, क्योंकि पार्लियामेंट्री सेशन चल नहीं रहा, पहली बात। दूसरी बात, एक हाउस सेशन में नहीं है यानी कि लोकसभा डिसॉल्व हो रखी है या लोकसभा सेशन में नहीं है, सिर्फ राज्यसभा सेशन में है, तो भी ऑर्डिनेंस आ सकता है। उसका कारण यह है कि अगर दोनों ही हाउस सेशन में नहीं है तो पार्लियामेंट कानून बनाने के लिए अभी सेशन में ही नहीं है, और एक भी हाउस सेशन में नहीं है तो कॉन्स्टिट्यूशन की ये ऑब्लिगेशन है पार्लियामेंट पे कि कानून पार्लियामेंट में तभी बनेगा जब दोनों हाउस में वो स्वीकृति हो, दोनों हाउस से पास हो। तो फिर एक हाउस सेशन में एक हाउस नहीं है तो फिर दोनों हाउसेस से तो उसे स्वीकृति मिलेगी नहीं, कोई भी एक कानून बनेगा। एक हाउस से स्वीकृति प्राप्त करके राष्ट्रपति के सिग्नेचर पा के अगर वो कानून बन जाएगा तो ये भी ठीक नहीं, क्योंकि फिर इस तरह से गवर्नमेंट और ज़्यादा ऑटोक्रेटिक हो सकती है। वो लोकसभा से बिल पास करके, क्योंकि लोकसभा में तो उसे मेजॉरिटी है, इसकी वजह से वो सरकार में है, तो लोकसभा से बिल पास करके सीधा राष्ट्रपति के हस्ताक्षर करा करके उसे कानून बना सकती है। इसलिए कहीं मौजूदा सरकार ऑटोक्रेटिक बिहेव ना करने लग जाए, इसलिए ये नियम बनाया कि एक हाउस भी यदि सेशन में नहीं है तो फिर पार्लियामेंट लॉ बनाने के लिए कैपेबल नहीं है, और अगर दोनों के दोनों हाउस का सेशन नहीं चल रहा तो फिर तो लॉ बनेगा ही नहीं। तो इस एमसीक्यू पे कभी कंफ्यूज ना हो जाएँ कि ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर सिर्फ तब यूज़ होती है जब दोनों हाउसेस सेशन में नहीं होते, ऐसा नहीं है। ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर तब भी यूज़ होती है जब एक हाउस सेशन में नहीं है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन इस बात के लिए बाउंड करता है पार्लियामेंट को कि कानून दोनों हाउसेज में पास होना चाहिए और फिर राष्ट्रपति का उसे असेंट मिलना चाहिए। तो अगर एक हाउस सेशन में नहीं है दूसरा है तो फिर कानून कैसे हो सकता है। इसलिए इन परिस्थितियों में यदि एक भी हाउस सेशन में नहीं है या दोनों ही हाउस सेशन में नहीं है, इन परिस्थितियों में President ऑर्डिनेंस लेकर के आ सकते हैं। आई बात समझ में? इससे कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या सिद्ध करना चाहा, क्या स्थापित करना चाहा? सोचिए कैसा होता वह मुल्क और कैसी भयावह परिस्थितियाँ होती लोकतंत्र के लिए कि यदि पार्लियामेंट सेशन में चल भी रही है, पार्लियामेंट है, उसके हाउसेस का सेशन चल रहा है, इसके साथ साथ ही President ऑर्डिनेंस भी इशू कर रहे हैं।
तो फिर तो ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर एक पैरेलल पावर हो जाती। Ordinance making power parallel power हो जाती, जबकि कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि ordinance making power is not a parallel power of legislation. कानून जो बनेंगे वो देश की सुप्रीम लॉ मेकिंग बॉडी में ही बनेंगे, वो पार्लियामेंट में बनेंगे। ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर सिर्फ और सिर्फ एक टेम्परेरी प्रोविजन है for the temporary laws. Parliament में बने हुए लॉज परमानेंट होते हैं। पार्लियामेंट में बने लॉज क्या होते हैं? परमानेंट। लेकिन ऑर्डिनेंस के तहत कौन से लॉज आते हैं? टेम्परेरी लॉज। ये टेम्परेरी इसलिए होते हैं क्योंकि इन्हें परमानेंट पार्लियामेंट की रेटिफिकेशन से ही होना होता है, यानी कि इन्हें पार्लियामेंट की प्रक्रिया से कानून बना के आना ही है, फिर ही ये परमानेंट होंगे। कोई भी कानून अगर आप ऑर्डिनेंस मेकिंग शक्ति के तहत लेकर के आए हैं तो शर्त यह है कि उसे पार्लियामेंट में प्रेजेंट होकर के कानून बनना है। जब यदि वो कानून नहीं बनेगा निरस्त हो जाएगा, लैप्स हो जाएगा। आई बात समझ में? तो पार्लियामेंट के लॉज परमानेंट लॉज होते हैं, ऑर्डिनेंस के तहत आने वाले लॉज टेम्परेरी लॉज होते हैं। लेकिन यह बात तो सत्य है कि वो परमानेंट हो या टेम्परेरी लॉज होते हैं। तो आर्टिकल तेरह फंडामेंटल राइट के तहत जो लॉज शब्द का जिक्र हुआ है उसमें ऑर्डिनेंस भी आता है, तो ऑर्डिनेंस भी लॉ का दर्जा रखता है। पार्लियामेंट के तहत पास हुए कानून वाली ही सेम इफेक्ट होता है इसमें, सेम फोर्स होती है इसमें, वही सेम प्रिविलेजेस ऑर्डिनेंस को भी मिलते हैं जो पार्लियामेंट्री लॉ को मिलते हैं, और वही सारी लिमिटेशंस ऑर्डिनेंस पे भी लगती हैं जो पार्लियामेंट्री लॉ पे लगती हैं। तो इसे सब, इसका इफेक्ट सेम होता है, इसकी फोर्स सेम होती है, इसकी लिमिटेशन सेम होती है, इसके प्रिविलेजेस सेम होते हैं to the parliamentary laws. Okay, तो अगर हाउस सेशन में है दोनों या कोई एक हाउस सेशन में है फिर भी आप ऑर्डिनेंस, मतलब अगर दोनों हाउस सेशन में चल रहे हैं तो क्या फिर भी आप ऑर्डिनेंस ला सकते हैं? Not at all, आप ऑर्डिनेंस नहीं ला सकते, क्योंकि ऑर्डिनेंस एक पैरेलल पावर ऑफ लेजिस्लेशन नहीं है। अगर हाउस सेशन में होते हुए भी हम ऑर्डिनेंस लाने की पावर दे देते हैं हमारे देश में, तो फिर हमारी कंट्री में parliamentary system of government useless हो जाता, फेल हो जाता, क्योंकि parliamentary system of government governance government की बैकबोन और कोर प्रिंसिपल्स है कि council of minister is responsible towards the parliament and specifically to the Lok Sabha. ऐसे में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जब लोकसभा को रिस्पॉन्सिबल है का मतलब ये है कि लोकसभा के वाया जनता का एक दबाव है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर पे, यानी कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर उन्हीं कानूनों से शक्तियाँ ग्रहण करेगी जो पार्लियामेंट में बनेंगे, और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर उन शक्तियों को एग्जीक्यूट करने के जो नतीजे आ रहे हैं या जो भी कामकाज कर रही है उसके लिए देश को जवाबदेह है वाया पार्लियामेंट, खासतौर पर लोकसभा। यानी कि लोकसभा में जब तक इस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को मेजॉरिटी मिली हुई है तब तक ये council of minister council of minister बनी रहेगी। जब इस पार्टी की, जिस पार्टी की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, जिस पार्टी की सरकार है, जब इसकी लोकसभा में मेजॉरिटी नहीं रहेगी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी खत्म हो जाएंगे। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का जन्म लोकसभा से हो रहा है।
यानी कि लोकसभा में अगर मेजोरिटी मिली है किसी पार्टी को तो वो केपेबल है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनाने को। और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लोकसभा के प्रति इसलिए ही तय हुई है फिर, क्योंकि उनका जन्म ही वहाँ से हो रहा है। आई बात समझ में? क्योंकि उनको लोकसभा का कॉन्फिडेंस मिला हुआ है। लेकिन ये सब तब होता है जब पार्लियामेंट के पास शक्तियाँ हैं कानून बनाने की, और उन कानूनों के तहत नियम बनाते हैं सरकारें, और उन नियमों के तहत आप तक नीतियाँ पहुँचती हैं। इसलिए फिर वही पार्लियामेंट इनसे सवाल जवाब भी करती है। लेकिन अगर इसी तरह की एक पैरेलल लॉ मेकिंग इंस्टीट्यूशन खड़ी हो जाए President के रूप में, ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर के तौर पर, और President तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस से चल रहे हैं, तो ऐसे में पार्लियामेंट की यूटिलिटी क्या रहेगी कंट्री में? पार्लियामेंट का पर्पज़ खत्म हो जाएगा और फिर देश की सरकार वाया पार्लियामेंट जनता के प्रति जवाबदेह नहीं रह जाएगी। देश की जनता का वाया मेंबर पार्लियामेंट सरकार के ऊपर दबाव बनाने का सारा प्रक्रिया खत्म हो जाएगी। सरकार से जवाब, सवाल जवाब वो नहीं पूछ पाएंगे, क्योंकि वो अपोजिशंस होते हैं, वो एमपीज होते हैं जो मंत्रियों से सवाल करते हैं आपके हितों की रक्षा की खातिर। वहाँ पर जिरहा होती है, सवाल पूछे जाते हैं और लॉज और भी रेलेवेंट और और भी लॉजिकल बनते हैं। लेकिन अगर सिर्फ और सिर्फ merely council of minister headed by prime minister के तहत राष्ट्रपति को ही एड एंड एडवाइस दे करके ही एक ऑर्डिनेंस बनाना है जो कि पार्लियामेंट्री लॉ का दम रखता है, तो फिर इस शक्ति का इस्तेमाल करके हम पार्लियामेंट की यूटिलिटी को ख़त्म कर देंगे। इसलिए ये पैरेलल लॉ मेकिंग प्रोविज़न नहीं होता है, ये सिर्फ और सिर्फ इमरजेंसी और एक्सीजेंसी में लॉ मेकिंग प्रोविज़न होता है, जब पार्लियामेंट के दोनों हाउस या फिर एक हाउस सेशन में नहीं है तब होता है। आई बात समझ में? ये लिमिटेशन समझ में आई? क्या कभी ऐसा हो सकता है कि पार्लियामेंट का बजट सेशन चल रहा है या फिर मानसून सेशन चल रहा है, विंटर सेशन चल रहा है और दोनों हाउसेस सेशन में है और आपने सुना हो कि सरकार ऑर्डिनेंस लेके आ रही है? ऐसा हो सकता है? नहीं। ये ज़रूर सुना होगा कि सरकार कोशिश कर रही है कि बजट सेशन ख़त्म हो जाए या मानसून सेशन ख़त्म हो जाए या विंटर सेशन ख़त्म हो जाए, फिर हम इसके बाद ऑर्डिनेंस लेकर के आएंगे। कई बारी ऑपोजिशन सरकार को कहती है कि आप इस दिशा में बिल अभी लेकर के आइए पार्लियामेंट में, इसमें डिले मत करिए और बाद में इस पर ऑर्डिनेंस मत लेकर के आइएगा। आई बात समझ में? ऐसी बातें अक्सर होती रहती हैं। पहली लिमिटेशन, पहला बैरियर क्लियर हुआ। दूसरा जो कंसेप्ट दिया गया है ऑर्डिनेंस मेकिंग में, उसमें एक बात रखी गई है कि President ऑर्डिनेंस तब इशू करेंगे जब President सेटिस्फाइड होंगे। तो satisfaction of the President is very important. अगर President सेटिस्फाइड हैं कि ऐसी इमीडिएट सर्कमस्टांसेस बन रहे हैं जो कि इतने अर्जेंट हैं, इतनी एक्सीजेंसी है कि इस समय देश को आवश्यकता है कानून की और सेशंस चल नहीं रहे हैं, तो मुझे ऑर्डिनेंस ला करके वो कानून स्थापित करना पड़ेगा, तो President की यहाँ पर सेटिस्फैक्शन इंपॉर्टेंट है। आई बात समझ में? और President का सेटिस्फैक्शन यहाँ पर satisfaction of the council of minister ही तो है, क्योंकि President काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस से ही लेकर के आएंगे अध्यादेश, ऑर्डिनेंस। तो अब यहाँ पर हुआ यह है कि इस चीज़ को परिवर्तित किया गया है। परिवर्तित कैसे किया है उस चीज़ को समझने की कोशिश करें। कूपर केस हुआ था 1970 में।
उस कूपर केस में कोर्ट का निर्णय ये था, सुप्रीम कोर्ट का, कि satisfaction of the President can be questioned in the court of law. Question satisfaction President की पूछी जा सकती है, उस पर जवाब तलब हो सकता है। यानी कि इसका मतलब ये है कि जो ऑर्डिनेंस इशू किया है President ने, उस ऑर्डिनेंस, वो जो डिसीजन मेकिंग की है President ने उस ऑर्डिनेंस को इशू करने के लिए, वो डिसीजन मेकिंग का बेसिस क्या है, किस आधार पर आपने ऑर्डिनेंस इशू किया, ऐसी क्या परिस्थितियाँ खड़ी हो गई, ऐसी कौन सी आकस्मिक संभावनाएँ बन गई। अब President जो है वो किस आधार पर भी आकस्मिक ऐसी क्या परिस्थितियाँ बन गई, क्या रीजनिंग हो गई, आपने ऐसा कर दिया, बताएँ ज़रा। तो President की सेटिस्फेक्शन यहाँ पर कूपर केस 1970 के मुताबिक फाइनल नहीं है। President की सेटिस्फेक्शन यानी कि President के ऑर्डिनेंस इशू करने के पीछे की जो डिसीजन मेकिंग है उसे क्वेश्चन किया जा सकता है। अमनदीप सिंह तूर, इधर भी ध्यान दो थोड़ा सा। So decision of President can be question. आई बात समझ में? इस बात को समझिए आप, इसका कारण समझिए आप। मैं आपको कारण बताता हूँ, बड़ा लॉजिकल गेम समझो। अभी मैंने पहली लिमिटेशन में क्या बताया कि अगर दोनों हाउस सेशन में नहीं है अमनदीप तो ऑर्डिनेंस आ सकता है, और अगर एक भी हाउस सेशन में नहीं है तो ऑर्डिनेंस आ सकता है। सही बोला मैंने, गलत? अच्छा, President की लेजिस्लेटिव पावर मैंने आपको पढ़ाई ना। लेजिस्लेटिव पावर में मैंने क्या पढ़ा है कि President ऑथोराइज्ड है पार्लियामेंट के हाउस समन करने के लिए और प्रोरोग करने के लिए। यानी कि President जो हैं वो पार्लियामेंट के संसद के सत्र जो हैं उनको आहूत कर सकते हैं, सत्र आहूत और सत्र अवसान, तो समन एंड प्रोरोग। अब मान लीजिए कि गवर्नमेंट जो है वो कोई लॉ लाना चाहती है, उसे ऐसा लगता है कि इस पर पार्लियामेंट में बहुत ज़्यादा डिबेट होगी, हमारी खिलाफत भी होगी, ऑपोजिशन बहुत स्ट्रांगली इसे कंडेम करेगी, क्रिटिसाइज़ करेगी या जो भी है, लेकिन हमें ये लॉ लेकर के आना है। और मान लीजिए इसके लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने President को एड कर दिया, एडवाइस कर दिया कि आप हाउस जो है इसे प्रोरोग कर दीजिए, पार्लियामेंट के हाउस को प्रोरोग कर दीजिए, सत्र अवसान कर दीजिए, और President ने हाउस प्रोरोग कर दिया, एक हाउस भी प्रोरोग कर दिया, या मान लीजिए दोनों ही हाउस प्रोरोग कर दिए, हाउस प्रोरोग हो गए। अब पार्लियामेंट पार्लियामेंट्री सेशन नहीं चल रहा है, रिसेस हो गई। अब फिर इसकी वजह से अब दो दिन के बाद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर President को कहेगी कि आप ऑर्डिनेंस इशू करिए। तो ऐसे में आपने क्या किया, आपने पूरे के पूरे कॉन्स्टिट्यूशन में गिवन एक इतने बड़े डेमोक्रेटिक प्रोसेस को बाईपास कर दिया। इतनी बड़ी इंस्टीट्यूशन that is parliament, आपने उसको बाईपास कर दिया। ये जो अब आपने किया है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। तो यहाँ पर इस अनकॉन्स्टिट्यूशनैलिटी के दम पर आपकी जो सेटिस्फैक्शन है वो चैलेंज हो जाएगी कि आप कैसे सेटिस्फाई हुए। आपकी जो ऑर्डिनेंस इशू करने के पीछे की डिसीजन मेकिंग थी, वो डिसीजन मेकिंग का बेसिस क्या था।
आपने पहले हाउस प्रोरोग कर दिए, जबकि हाउस अभी सेशन में थे, अभी उन्हें चार दिन के लिए, पाँच दिन के लिए और चलना था, आपने पहले हाउस प्रोरोग किए और प्रोरोग करने के बाद फिर आपने यहाँ पर ऑर्डिनेंस इशू कर दिया। तो आपके निर्णय पर संदेह है कि आपने जो ऑर्डिनेंस इशू किया उसके पीछे का जो आधार है संदेहास्पद है, सस्पिशियस है, तो you can challenge that. Okay, satisfaction President की चैलेंज हो सकती है कि नहीं? ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर के पीछे की सेटिस्फैक्शन को फाइनल एंड कंक्लूसिव बनाने का काम किया, मैंने पहले बताया। इमरजेंसी इशू करने की जितनी भी President की सेटिस्फैक्शन थी उसे फाइनल एंड कंक्लूसिव बनाने का काम इंदिरा गांधी ने किया thirty eighth constitutional amendment act nineteen seventy one, हम नाइनटीन सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव हमने पढ़ा था। तो thirty eighth constitutional amendment act nineteen seventy five Indira Gandhi के समय में इमरजेंसी का दौर बहुत महत्वपूर्ण दौर के तौर पर यह समय जाना जाता है। उस समय में ये कहा गया कि President की सेटिस्फैक्शन यहाँ पर फाइनल है और कंक्लूसिव है। एक तो फाइनल है और कंक्लूसिव है, अंत है और इस पर कोई विचार नहीं, इस पर कोई जवाब तलब नहीं, क्योंकि कंक्लूसिव है, ये ये कंटेंटेड है पूरी तरह से, no doubt, no scenario, no question. लेकिन आप सब जानते हैं कि सबसे ज़्यादा भयभीत कौन हुए थे इमरजेंसी रूल से, जिन्होंने बाद में जनता पार्टी की सरकार बनाई, ठीक है, मोरारजी देसाई। और फिर बाद में उनके समय में क्या आया, forty fourth constitutional amendment act. और इस forty fourth constitutional amendment act ने बहुत हद तक थर्टी एट्थ अमेंड और forty second constitutional amendment act जो कि इमरजेंसी के समय आए, एक तो thirty eighth constitutional amendment act और मान लीजिए कि forty second constitutional amendment act nineteen seventy six, इसके तहत बहुत से प्रावधान थे जिसके तहत आपने संविधान को बदलना चाहा, खासतौर पर इंदिरा गांधी ने। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट तो इतना था कि वो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, क्योंकि उसने कॉन्स्टिट्यूशन के सभी कोर प्रिंसिपल्स को बड़े स्तर पर बदल डाला था। फिर फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट ने कॉन्स्टिट्यूशन को वापस उसी फॉर्म में रिस्टोर करने की कोशिश की और कुछ मॉडिफिकेशंस भी की। तो उन्होंने फिर ये बताया, ये रखा सिस्टम कि जो सेटिस्फैक्शन है President की वो फाइनल और कंक्लूसिव नहीं है, उसे कोर्ट में क्वेश्चन किया जा सकता है। यानी कि ये अमेंडमेंट कहती है कि जो सेटिस्फैक्शन है वो जुडिशियल रिव्यू के घेरे में आती है। President की सेटिस्फैक्शन जुडिशियल रिव्यू से अबव नहीं है, उसे जुडिशियल रिव्यू के घेरे में रखना है। आई बात समझ में? इस पर कोई डाउट? तो आज की डेट में अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछे कि जो ऑर्डिनेंस है उसके लिए प्रेसिडेंशियल सेटिस्फैक्शन का कंसेप्ट एग्जिस्ट करता है या हंड्रेड परसेंट एग्जिस्ट करता है, President सेटिस्फाई होने चाहिए कि हाँ।